The fire alarm beckoned the volunteer fireman of the small community to come to action. अब इतना पढ़ के, रीड करके हमें क्या समझ में आ रहा है कि भाई फायर अलार्म बजा, उस अलार्म के बजने की वजह से जो वॉलंटियर फायरमैन वहां पे रखा गया था, यानी आग लगने पे अपनी सेवाएं देने के लिए उस स्मॉल कम्युनिटी के अंदर, वो एक्शन में आ गया। तो भाई जब फायर अलार्म बजेगा तो डेफिनेटली जो फायरमैन होता है वो एक्शन में आ जाते हैं। अब यहाँ पे हमें जरूरत किसकी है? बेकंड यहाँ पे वर्ब है, राइट, फायर अलार्म सेंटेंस का सब्जेक्ट हो गया। अब उस वर्ब को यहाँ पे कौन डिस्क्राइब करेगा? एडवर्ब करेगा। मैंने कहा ग्रामर से हमेशा हेल्प लो। जैसे यहाँ पे आप देख रहे थे, यहाँ पे हमें पता था कि वर्ब की हमें सेकेंड फॉर्म चाहिए। अब यहाँ पे आप देखो तो सारे के सारे इसीलिए वर्ब की second form, dissented, ventilated, careened और एजिटेटेड, सब के सब वर्ब की सेकेंड फॉर्म थे। इसका मतलब कि आपको इनके बीच का डिफरेंस चाहिए था। यहां भी आप देखिए तो हमें एडवर्ब चाहिए। अब इतना आसान क्वेश्चन तो नहीं मिलेगा, अब अच्छे लेवल में जब आप जाओगे। यहाँ पे देखो सारे के सारे एडवर्ब हैं, सब में एल वाई लगा हुआ है, इनडिफरेंटली, फ्राइटफुली, सिंबॉलिकली, ऑडिबली। तो शब्द अगेन बहुत आसान है। इनडिफरेंट का मतलब होता है कि आपको कोई फर्क ही ना पड़े। अगर आप किसी चीज से इनडिफरेंट हैं, इसका मतलब आपको फर्क नहीं पड़ता। फ्राइटफुली मतलब इंसान डर जाए एकदम से, जैसे कहते हैं ना एंग्जाइटी आ जाए, मतलब कि भाई अच्छा क्या हो गया, अलार्म बज गया। सिंबॉलिकली, भाई सिंबॉलिक सिंबल से आता है कि जब कोई चीज प्रतीकात्मक तरीके से की जाए बस। और ऑडिबली, ऑडिबल जो चीज आवाज से आए। तो अब बताओ मुझे किसके साथ जा रहे हो आप, करेक्ट ऑप्शन क्या है यहाँ पे? आदित्य, एजिटेट और इरिटेट में बहुत फर्क है। अगर आप किसी को एजिटेट कर रहे हैं तो आप प्रोवोक कर रहे हैं, उसको उकसा रहे हैं, इंसाइट कर रहे हैं। जबकि इरिटेट करने का मतलब किसी को अनाय करना, वहां तो आप किसी को छेड़ रहे हैं, परेशान कर रहे हैं। सबको समझ में आ गया आंसर? बहुत बढ़िया। अब अब की बार सबका सही है। अनामिका, नीरज, बिल्कुल फ्राइटफुली। तो भाई जैसे ही अब फायर अलार्म बजेगा तो इंसान फ्राइटेंड हो जाता ना, यार आग लग गई, अब आग लग गई तो भागेगा, तो बहुत बेसिक है। चलो इस पर समय बिल्कुल खर्च नहीं करेंगे, कोई जरूरत नहीं है। इनडिफरेंट आपके लिए अच्छा शब्द है, ध्यान रखिएगा इसको जरूर। यहाँ पे कुछ शब्द और बता ही देता हूं, ध्यान में आ रहा है तो। देखो पाथोज का मतलब फीलिंग होता है, और उसी पाथोज रूट वर्ड से हमारे पास शब्द आता है सिंपथी, एम्पथी, अपैथी और एंटीपैथी। ठीक है, ये हमारे पास शब्द हैं। और अब इनके बीच का फर्क जरा समझ लो आप लगे हाथ। सिम का मतलब सिमिलर, पाथोज का मतलब फीलिंग्स, यानी सिमिलर फीलिंग, इसको हम हिंदी में कहते हैं समवेदना। सम का मतलब बराबर। आपके साथ कोई इंसान जो आपके साथ है वो दुख दर्द में है तो आप सिंपथाइज कर रहे हैं, अब सिंपथाइज वर्ब हो गया। ये सारे के सारे शब्द नाउन है।
ठीक है। एम्पथी, पाथोस फीलिंग, एम का मतलब एंटर करना, जैसे हम कहते हैं ना putting yourself in somebody else's shoes, अपने आप को किसी और की जगह पे रख के ये फील करना कि वो इंसान क्या फील कर रहा होगा, उसको हम एम्पथी कहते हैं। एम्पथाइज करना, putting yourself in somebody else's shoes. अब इसमें देखो फर्क क्या है, जब आप किसी के साथ सिंपथाइज करते हैं ना तो जिस स्टेट ऑफ माइंड में वो इंसान है आप भी उसी स्टेट ऑफ माइंड में रहने की कोशिश करते हैं। भाई मान लो कोई जान पहचान के घर किसी की डेथ हो गई, अब आप गए सिंपथाइज करने तो आप वहां हंसोगे तो नहीं ना, सामने वाला दुख दर्द में है, आपके भी आंखों में आंसू हो सकते हैं, चेहरा उदास हो सकता है, फेशियल एक्सप्रेशन डाउन हो सकता है। बट जब हम एम्पथी की बात करते हैं तो यहाँ जरूरी नहीं है कि सामने वाला इंसान जिस फेज से गुजर रहा हो आप उसी स्टेट में वहां पे रहें, लेकिन आप ये समझ जरूर रहे हैं कि क्या इसके दिल पे गुजर रही होगी, ये द-, ये इंसान किस दौर से गुजर रहा होगा। इसीलिए कहा जाता है putting yourself in somebody else's shoes, अपने आप को किसी और की जगह पे रख करके ये महसूस कर पाना कि वो इंसान क्या महसूस कर रहा होगा। This is called empathy. Antipathy और अपैथी ये दोनों शब्द हमें नेगेटिव लगते हैं, बट ऐसा है नहीं। एंटी जो है वो नेगेटिव है, एंटी का मतलब ही अगेंस्ट होता है, तो अगर आप किसी के खिलाफ भावना रखते हैं तो उसे हम एंटीपैथी कहते हैं, अगेंस्ट फीलिंग, दुर्भावना, दुर is negative. And apathy, ए लग गया, ए भी नेगेटिव है, बट अपथी का मतलब होता है, जो वर्ड यहां पे लिखा था इसका मतलब होता है इनडिफरेंस। इनडिफरेंस यानी आप जिसको कहते हैं ना कि व्हाट इज अ वर्ड, संवेदना शून्य, दैट्स द राइट वर्ड, संवेदना शून्य, आपको कोई फीलिंग ही नहीं है, मतलब फर्क नहीं पड़ता वाली बात हो गई, आप सीजन प्रूफ हो, रास्ते में जा रहे हो, कोई बगल में रोड पे मरा पड़ा है बट आपको फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। गाड़ी से कोई कुचल गया, आपकी गाड़ी से कुचल गया, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे बहुत सारे लोग नहीं होते टक्कर मार के निकल जाते हैं, पता लगता है कि अज्ञात वाहन ने एक व्यक्ति को टक्कर मारी, तो उसको इतना भी नहीं है कि मेरी वजह से अगर किसी को चोट लगी है, भाई इंसान है, हो सकती हैं गलतियां, हो सकता है जिसको टक्कर लगी उसी की गलती थी, बट जस्ट एक जो ह्यूमन, अ, आपके ट्रेट्स हैं उसके बेसिस पे भी आप उस इंसान को जाके पूछेंगे। लेकिन बहुत सारे लोग घटनाएं करके निकल जाते हैं, तो उसको क्या कहा जाएगा, उसको अपथी का, उसको अपथी कहते हैं कि भाई आपके अंदर कोई फीलिंग नहीं है, उसी को कहा जाता है इनडिफरेंस, कि कोई फर्क ही नहीं आया, कोई फीलिंग पे फर्क नहीं पड़ा। चलो कुछ और ज्ञान बढ़ा यहाँ पे, आइए अब आगे बढ़ते।